हेलो, गुड मॉर्निंग, जोहार, मैं संजय और आप देख रहे हैं news jharkhand. चलिए जानते हैं आज की झारखंड की 25 टॉप मुख्य बड़ी खबरों को। 28 जुलाई से 4 अगस्त तक चलेगा मानसून सत्र। सत्र को सुचारू रूप से चलाने पर हुआ विमर्श। सर्वदलीय बैठक से विपक्ष रहा दूर। झारखंड विधानसभा स्थित स्पीकर रूम में सर्वदलीय बैठक हुई। बैठक की अध्यक्षता विधानसभा अध्यक्ष रविंद्रनाथ महतो ने की। इस बैठक से विपक्ष दूर रहा। बैठक में मुख्यमंत्री hemant soren शामिल हुए। बैठक में 28 जुलाई 2023 से शुरू होने वाले मानसून सत्र में सदन की कार्यवाही के सुचारू संचालन पर विचार विमर्श हुआ। इस सर्वदलीय बैठक में संसदीय कार्य मंत्री आलमगीर आलम, मंत्री सत्यानंद भोक्ता, विधायक सरयू राय, कमलेश सिंह, आशु विधायक लंबोदर महतो, अमित यादव सहित अन्य उपस्थित थे। हालांकि मानसून सत्र को लेकर सत्ता पक्ष और विपक्ष तैयारियों में जुट गया है। मानसून सत्र को लेकर आज 27 जुलाई को पक्ष और विपक्ष की अलग-अलग बैठक होगी। मुख्यमंत्री की अध्यक्षता में सत्ता पक्ष की बैठक होगी, जबकि बीजेपी विधायक दल की बैठक बाबूलाल मरांडी की अध्यक्षता में होगी। बड़ी खबर, राज्य के सात आईपीएस अफसरों का हुआ तबादला। ग्रामीण एसपी रांची नौशाद आलम भी हैं शामिल। झारखंड में पुलिस अधिकारियों का तबादला हुआ है, जिसमें सात आईपीएस रैंक के अधिकारियों को अलग-अलग जिले का कमान सौंपा गया है। लंबे समय से रांची में ग्रामीण एसपी पद पर रहे नौशाद आलम का तबादला साहिबगंज एसपी के रूप में किया गया है। वहीं प्रियदर्शी आलोक को बोकारो, अजीत पीटर डुंगडुंग को देवघर, रिश्मा रमेशन को पलामू, दीपक कुमार को गिरिडीह, डॉक्टर विमल कुमार को सरायकेला खरसावां और पीताम्बर सिंह को दुमका एसपी का कमान सौंपी गई है। अब शादी समारोह से लेकर सालगिरह तक में जैप की महिला जवान बजाएंगी बैंड। झारखंड पुलिस के जैप 10 की महिला जवान की बैंड पार्टी अब शादी समारोह या अन्य दूसरे इवेंट में भी बजाती दिखेंगी। जैप 10 की ओर से जारी किए गए सर्कुलर में सूचना दी गई है कि जैप महिला पुलिस बैंड की बुकिंग के लिए संपर्क कर सकते हैं, जिसके लिए अलग-अलग रेट निर्धारित किया गया है। बताया गया है कि पूरी बैंड पार्टी के लिए बीस हजार रुपये, जबकि आधी बैंड पार्टी के लिए दस हजार रुपये देने होंगे। वहीं रांची के लिए बुकिंग करने पर ट्रेवलिंग के लिए नौ सौ रुपये देना होगा, जबकि रांची के बाहर सोलह रुपये प्रति किलोमीटर के हिसाब से गाड़ी का खर्च लिया जाएगा। जैप 10 से उस समारोह तक जाने के लिए चार्ज किया जाएगा। बता दें कि होटवार स्थित जैप 10 के कमांडेंट की ओर से यह सर्कुलर जारी किया गया है। सर्कुलर के अनुसार कोई भी सरकारी या निजी व्यक्ति यह बैंड बुक करवा सकता है। बुकिंग दो घंटे तक के लिए होगी। साथ ही रात दस बजे के बाद बैंड बुकिंग नहीं की जाएगी। झारखंड के इन हिस्सों में दो दिनों तक होगी भारी बारिश। मौसम विभाग ने जारी किया अलर्ट। पिछले 24 घंटे में राज्य में कहीं-कहीं पर हल्के से मध्यम दर्जे की वर्षा हुई। राज्य में मानसून की गतिविधि कमजोर रही। सबसे अधिक वर्षा बत्तीस दशमलव छह मिलीमीटर पूर्वी सिंहभूम के चाकुलिया में दर्ज किया गया है। सबसे अधिक उच्चतम तापमान सैंतीस दशमलव तीन डिग्री गोड्डा में और सबसे कम तापमान तेईस डिग्री सेल्सियस रांची में दर्ज किया गया। इधर मौसम विभाग ने बताया है कि 28 जुलाई से झारखंड में मानसून फिर सक्रिय हो सकता है, जिसके बाद राज्य भर में बारिश की संभावना जताई गई है। कुछ हिस्सों में भारी बारिश भी हो सकती है। मौसम केंद्र रांची के ताजा पूर्वानुमान के मुताबिक झारखंड के कुछ स्थानों पर सत्ताईस जुलाई तक गर्जन के साथ हल्के से मध्यम दर्जे की बारिश की संभावना है। वहीं अट्ठाईस जुलाई को राज्य के कई स्थानों पर हल्के से मध्यम दर्जे की बारिश होने के आसार हैं, जबकि उनतीस जुलाई से एक अगस्त तक करीब पूरे राज्य में बारिश होने की संभावना है। उनतीस जुलाई को राज्य के पश्चिमी और निकटवर्ती मध्य भागों में कहीं कहीं भारी बारिश की संभावना है। वहीं तीस जुलाई को राज्य के पूर्वी व निकटवर्ती मध्य भागों में कहीं कहीं भारी बारिश हो सकती है। इस दौरान कहीं कहीं वज्रपात होने की भी आशंका व्यक्त की गई है। ईडी के सामने नहीं आए कारोबारी विष्णु अग्रवाल, जमीन हेराफेरी मामले में होनी थी पूछताछ, पूजा पाठ का हवाला देकर हाजिर होने में जताई असमर्थता। कारोबारी विष्णु अग्रवाल बुधवार को फिर ईडी के सामने पेश नहीं हुए। बुधवार को उनसे रांची के चेशायर होम, पुगड़ू और सिरमटोली में सेना की जमीन समेत कई अन्य जमीन की खरीद बिक्री में हुई हेराफेरी के संबंध में पूछताछ की जानी थी, लेकिन वे नहीं आए। ईडी सूत्रों के मुताबिक उन्होंने अधिकारियों को बताया है कि वे पूजा पाठ में व्यस्त हैं या लंबी अवधि की पूजा है। उन्होंने यह जानकारी मेल के माध्यम से दी है। इससे पहले वे स्वास्थ्य कारणों का हवाला देकर ईडी के सवालों से बचते रहे। अब वे भगवान का सहारा ले रहे हैं। ईडी की ओर से जारी समन में उन्हें बुधवार को ग्यारह बजे तक ईडी के क्षेत्रीय कार्यालय हिनो पहुंचने को कहा गया था, पर वो बुधवार को भी ईडी ऑफिस नहीं आए। इसके बाद ईडी ने समन जारी कर इकतीस जुलाई को आने को कहा है। सीपीआई नेता सुभाष मुंडा की गोली मारकर हत्या, रांची के दलादली चौक स्थित ऑफिस में मारी गोली, मौके पर हुई मौत। राजधानी रांची में बुधवार रात पहले अपराधियों ने ताबड़तोड़ गोलीबारी की। घटना दलादली चौकी है, जिस पर गोलियां बरसाई गई। उनका नाम सुभाष मुंडा है। वे सीपीआई के नेता थे। मिली जानकारी के अनुसार वे दलादली चौक के पास स्थित अपने ऑफिस में बैठे हुए थे, तभी बाइक पर सवार होकर अपराधी पहुंचे और सीपीआई नेता सुभाष मुंडा पर फायरिंग कर दी। इससे मौके पर ही उनकी मौत हो गई। आ रही जानकारी के अनुसार सुभाष मुंडा को अपराधियों ने सात गोलियां मारी है। गोली मारने के बाद बेखौफ अपराधी मौके से फरार हो गए। मामले की जानकारी मिलने के बाद इलाके की घेराबंदी कर अपराधियों की तलाश की जा रही है। हालांकि अभी तक पुलिस को इस मामले में कोई सफलता हाथ नहीं लगी है। घटना के बाद उस क्षेत्र में आतंक का माहौल छाया हुआ है। सूचना है कि उनके कुछ समर्थकों ने गुस्से में तोड़फोड़ भी की है। बीएड नामांकन के लिए अब नहीं देने होंगे डेढ़ लाख, विरोध के चलते विश्वविद्यालय ने वापस लिया फैसला। झारखंड में छात्र समन्वय समिति के सदस्यों ने बुधवार को बीएड में नामांकन के लिए अट्ठासी हजार से बढ़ाकर डेढ़ लाख फीस करने का विरोध करते हुए जो है एसपी बीएड कॉलेज व विश्वविद्यालय के सभी विभागों में ताला जड़ छात्रों ने विश्वविद्यालय के खिलाफ जमकर नारेबाजी की। आंदोलन के बाद विश्वविद्यालय प्रशासन ने बढ़ी हुई फीस को तत्काल प्रभाव से स्थगित कर दिया। अब छात्रों को नामांकन के लिए अट्ठासी हजार रुपये ही देना होगा। इसके साथ ही छात्रों ने अपनी अनिश्चितकालीन तालाबंदी को भी स्थगित कर दिया।
झारखंड विधानसभा स्पीकर का आदेश, हिंदी में ही विधेयक होंगे पारित, सरकार चाहे तो करा ले ट्रांसलेट। झारखंड विधानसभा में अब सिर्फ हिंदी में ही विधेयक पारित किए जाएंगे। राजभवन को यही विधेयक मंजूर के लिए भेजा जाएगा। बुधवार को विधानसभा परिसर में अधिकारियों के साथ बैठक में विधानसभा अध्यक्ष रविंद्रनाथ महतो ने अधिकारियों को इस संबंध में सतर्कता बरतने का सुझाव देते हुए कहा है कि हिंदी अंग्रेजी अनुवाद की त्रुटियों के कारण विधेयक वापस लौटाया जाना ठीक नहीं है। अधिकारियों को इस बात का खास ध्यान रखना चाहिए कि पारित विधेयकों को वापस लौटाने से उन्हें दोबारा जो है विधानसभा से पारित कराना पड़ सकता है या पूरी प्रक्रिया को दोहराने जैसा है। यह ध्यान रखना चाहिए कि सदन का समय बेहद कीमती होता है। अनुवाद की जो है विसंगतियों के कारण जो है राजभवन से जो है कुछ विधेयक को लौटाने संबंधित सवाल पर विधानसभा अध्यक्ष ने कहा है कि विधानसभा में अब सिर्फ हिंदी में ही जो है विधेयक पास होंगे, अंग्रेजी में इसे अनुवाद के लिए सरकार से संबंधित जो है विभाग के साथ साथ जो है राजभवन सक्षम है। चेक बाउंस मामले में रांची सिविल कोर्ट ने अभिनेत्री अमीषा पटेल पर लगाए पाँच सौ रुपए का जुर्माना। बॉलीवुड फिल्म अभिनेत्री अमीषा पटेल से जुड़े चेक बाउंस मामले में बुधवार को रांची सिविल कोर्ट में सुनवाई हुई। रांची सिविल कोर्ट ने जुडिशियल मजिस्ट्रेट डीएन शुक्ला के कोर्ट में अमीषा पटेल के मामले पर सुनवाई हुई। इस दौरान अजय कुमार सिंह की ओर से गवाह प्रस्तुत किया गया। अमीषा पटेल के अधिवक्ता ने गवाह से क्रॉस एग्जामिनेशन नहीं किया, जिसके बाद कोर्ट ने अमीषा पटेल पर जुर्माना लगाया है। कोर्ट ने अमीषा पर पाँच सौ रुपये का जुर्माना लगाया है। अब इस मामले की अगली सुनवाई सात अगस्त को होगी। इससे पहले इस मामले पर दस जुलाई को सुनवाई हुई थी। इस दौरान कोर्ट ने उन्हें उन पर लगे आरोप बताए थे। अमीषा ने खुद पर लगे सभी आरोपों को मानने से इनकार कर दिया था। कोर्ट ने अमीषा से पूछा, क्या आप मध्यस्थता करना चाहती हैं, जिस पर अमीषा ने हामी भरी। अभिनेत्री ने कहा कि वह अपने प्रतिनिधि के माध्यम से मध्यस्थता केंद्र जाना चाहेंगी। इस पर कोर्ट ने कहा कि इसके लिए आपको सशरीर उपस्थित होना होगा। ऐसे में अमीषा ने विचार विमर्श का समय मांगा है। धनबाद रांची, रांची धनबाद एक्सप्रेस और Bokaro Ranchi, Ranchi Bokaro passenger special train रद्द। धनबाद रांची, रांची धनबाद एक्सप्रेस और Bokaro steel city, Ranchi Bokaro steel city passenger special train को 28 जुलाई तक रद्द कर दिया गया है। दक्षिण पूर्व रेलवे की ओर से यह जानकारी दी गई है। बताया गया है कि आद्रा मंडल पर नन इंटरलॉकिंग का कार्य की वजह से यह ट्रेन रद्द रहेगी। पीएलएफआई उग्रवादियों ने पुल निर्माण स्थल पर की मारपीट और तोड़फोड़। खूंटी जिले के मुरहू थाना क्षेत्र अंतर्गत सुरुंदा और जो है मारंग टोली पथ पर निर्माणाधीन पुल में मंगलवार देर शाम पीएलएफआई के उग्रवादियों ने लेबे के लिए जमकर उत्पात मचाया। तीन उग्रवादियों ने पुल निर्माण कार्य में लगे कर्मियों के साथ मारपीट की और जेसीबी, बाइक और स्कूटी में तोड़फोड़ की। घटना को अंजाम देने के बाद उग्रवादी वहां से फरार हो गए।
कोडरमा के नवलशाही में सड़क हादसा, गिरिडीह के पति पत्नी की मौत। कोडरमा के नवलशाही थाना क्षेत्र अंतर्गत कोडरमा गिरिडीह मुख्य मार्ग स्थित नवादा चौक के समीप बाइक की एक बस की चपेट में आने से बाइक सवार पति पत्नी की मौत हो गई। इनका आठ वर्षीय पुत्र गंभीर रूप से घायल हो गया। मृतकों की पहचान गिरिडीह जिले के राजधनवार थाना क्षेत्र के बलहरा निवासी मोहम्मद मंजूर बयालीस वर्षीय व उसकी पत्नी मुनिया खातून पैंतीस वर्षीय के रूप में हुई है। घटना बुधवार को दोपहर में हुई। दुनिया के सबसे जहरीले सांप ने इस घर में बना रखा था ठिकाना। सैंतालीस रसेल वाइपर देख लोग के होश उड़े। रसेल वाइपर को दुनिया का सबसे खतरनाक सांप कहा जाता है। इस सांप को देखते ही अच्छे अच्छे लोग के हालत बिगड़ जाती है, लेकिन अगर घर के किसी कोने से एक दो नहीं बल्कि इस जहरीले सांप का पूरा परिवार जिसकी संख्या सैंतालीस हो मिले तो आप क्या कहेंगे। ऐसा खौफनाक दृश्य दिखा है झारखंड में, जहां पाकुड़ में इस सांप ने पूरे परिवार के साथ अपना ठिकाना ले रखा था। एक घर से सैंतालीस सांपों का परिवार मिला। एक साथ इतनी संख्या में सांपों के मिलने से पूरे गांव में हड़कंप मच गया। दरअसल यह मामला महेशपुर प्रखंड क्षेत्र के चांदपुर गांव का है, जहां जो है मोजबूर शेख नाम के एक युवक के घर से रसील वाइपर नाम का जहरीला सांप निकला। सांप एक नहीं बल्कि पूरे छियालीस बच्चों के साथ निकला। दरअसल परिवार के सदस्यों की जब घर के अंदर सांपों के झुंड पर नजर पड़ी तो देखकर वो दंग हो गए। सांपों को देखने के लिए बड़ी संख्या में ग्रामीण जमा हो गए। मौके पर वन विभाग द्वारा स्नैक रेस्क्यू are Ashraful हक को बुलाया गया, जिसने घर से कुल छियालीस रसल वाइपर सांप के बच्चे का रेस्क्यू किया, जो एक बड़े रसल वाइपर सांप का बच्चा है। उस घर में घुसकर बड़े रसल वाइपर सांप ने अपने छियालीस बच्चों को एक साथ एक ही दिन में जन्म दिया था। घर से छियालीस बच्चों की मां बड़े रसल वाइपर का रेस्क्यू किया गया, तब जाकर घर वालों ने चैन की सांस ली। चतरा में ट्रैक्टर से गिरकर मजदूर की मौत। चतरा जिले के जोरी में ट्रैक्टर से गिरकर एक मजदूर की मौत हो गई। ट्रैक्टर पर बालू लदा था। ट्रैक्टर मालिक जो है टेलर छोड़कर इंजन लेकर फरार हो गया। पुलिस मामले की जांच में जुट गई है। स्कूली बच्चों को घर ले जा रही गाड़ी आहर में गिरी। गढ़वा जिले में बुधवार को एक बड़ी दुर्घटना हो गई। कांडी प्रखंड में स्कूली बच्चों को घर पहुंचाने जा रही एक गाड़ी सड़क किनारे 20 फीट नीचे आहर में गिर गई। हालांकि ग्रामीणों की मदद से सभी बच्चों को आहर से सुरक्षित निकाल लिया गया। झारखंड में भी पबजी वाला प्यार, दो बच्चों की मां को धनबाद के युवक से हुआ प्यार, पति को छोड़ हुई फरार। मोबाइल पर पबजी गेम खेलने के चक्कर में धनबाद के रहने वाले काशीनाथ चौबे का संपर्क आसनसोल में रहने वाली विवाहित महिला से हो गया। मोबाइल में पबजी गेम खेलते खेलते दोनों के बीच रिश्ता मजबूत हो गया। धनबाद के डिगवाडी न्यू कॉलोनी के रहने वाले काशी से बंगाल की आसनसोल की रहने वाली एक महिला को प्यार हो गया। सोमवार की देर रात महिला युवक के घर पहुंच गई और महिला पहले से शादीशुदा है, उसके दो बच्चे हैं। स्थानीय युवक ने बताया है कि दोनों के बीच रिश्ता मोबाइल में पबजी गेम की वजह से हुआ। इन दोनों का रिश्ता नया नहीं है। दो महीने पहले भी महिला अपने पति को छोड़कर यहां पहुंच गई थी। दूसरी तरफ पति ने अपनी पत्नी के गायब होने की शिकायत थाने में की थी। महिला पहले अपने बच्चों को छोड़कर डिगवाडी पहुंची थी। आसनसोल पुलिस ने जोड़ापोखर पुलिस के सहयोग से महिला को वापस आसनसोल भेजा था। दो महीने बाद एक बार फिर महिला अपने प्रेमी के पास पहुंच गई। इस बार वह दोनों बच्चों को साथ लाई थी। पत्नी के गायब होने के बाद पति ने दोबारा थाने में शिकायत दर्ज कराई, जिसके बाद महिला को फिर वापस आसनसोल रवाना कर दिया गया है। आठवीं की छात्रा को शिक्षक करता था अश्लील चैट। डीएवी ललपनिया के आठ शिक्षक को अभिभावकों ने पीटा, प्रिंसिपल के खिलाफ जमकर हुई नारेबाजी। झारखंड में एक और शिक्षक पर छात्रा से दुर्व्यवहार के आरोप लगे हैं। बोकारो में DAV public school TTPS Lalpania में आर्ट्स के शिक्षक पर आठवीं की छात्रा से अश्लील बातचीत का आरोप लगा है। मंगलवार की देर रात शिक्षक ने आपत्तिजनक चैट की है। अभिभावकों को जब इसकी जानकारी मिली तो सुबह वह स्कूल पहुंचे और शिक्षक के साथ मारपीट की। दूसरे शिक्षक ने जब बीच बचाव की कोशिश की तो अभिभावकों ने उन्हें भी चेताया। किसी तरह शिक्षक ने खुद को बचाया और स्कूल में प्रवेश कर गया। पेरेंट्स भी स्कूल पहुंचे और जमकर हंगामा किया। छात्रा के परिजनों के साथ साथ स्थानीय लोग भी मौजूद थे। वह मांग कर रहे थे कि आरोपी शिक्षक को उनके हवाले कर दिया जाए। तुरंत इसकी सूचना थाने में दी गई। सूचना मिलते ही ललपनिया ओपी प्रभारी सुबोध कुमार दास मौके पर पहुंचे। अभिभावकों को समझाने की कोशिश की गई, लेकिन अभिभावक नाराज थे और नहीं मान रहे थे। हालत को देखते हुए कार्यपालक दंडाधिकारी इंस्पेक्टर गोमिया, सीओ गोमिया सहित जागेश्वर बिहार, महुआटांड़, गोमिया और आईईएल थाना की पुलिस तुरंत स्कूल पहुंची। छात्रा के परिजन फिर भी नहीं माने तो पुलिस ने शिक्षक की वहीं जमकर पिटाई की, जिसके बाद अभिभावकों को गुस्सा शांत हुआ। पीएम नरेंद्र मोदी झारखंड को देंगे 1607 किसान समृद्धि केंद्र की सौगात, सभी केंद्रों पर किसान होंगे शामिल। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज बृहस्पतिवार 27 जुलाई 2023 को झारखंड के किसानों को बड़ी सौगात देने जा रहे हैं। पीएम मोदी 1607 किसान समृद्धि केंद्र झारखंड को समर्पित करेंगे। यह जानकारी भारतीय जनता पार्टी बीजेपी के झारखंड प्रदेश महामंत्री एवं जो है मुख्यालय प्रभारी डॉक्टर प्रदीप वर्मा ने यह जानकारी दी। उन्होंने बताया कि बृहस्पतिवार को पीएम मोदी राजस्थान के सीकर से एक दशमलव पच्चीस लाख किसान समृद्धि केंद्र देश को समर्पित करेंगे। प्रदीप वर्मा ने कहा है कि मोदी सरकार गांव, गरीब किसानों के कल्याण के लिए संकल्पित है। किसानों की आय को दोगुना करने के लिए केंद्र की मोदी सरकार कल्याणकारी योजनाएं लागू कर रही है। इसी क्रम में 27 जुलाई को देश भर के किसानों को एक लाख पच्चीस हजार किसान समृद्धि केंद्रों की सौगात प्रधानमंत्री देंगे। इसमें से 1607 केंद्र झारखंड राज्य में हैं। डॉक्टर प्रदीप वर्मा ने बताया कि कार्यक्रम का शुभारंभ सुबह 10 बजे होगा। इन सभी केंद्रों पर बड़ी संख्या में किसान भाई शामिल होंगे। शहीदों को नमन। राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन बुधवार को कारगिल विजय दिवस पर झारखंड युद्ध स्मारक में वीर शहीदों को दी श्रद्धांजलि। राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन बुधवार को कारगिल विजय दिवस के अवसर पर दीपाटोली रांची स्थित झारखंड युद्ध स्मारक जाकर वहां पुष्प चक्र अर्पित किया एवं वीर शहीदों को नमन करते हुए जो है श्रद्धांजलि दी। इस अवसर पर जीओसी तेईस infantry division major general Vikas Kumar Chaudhary समेत अन्य सैन्य अधिकारीगण व कर्मीगण उपस्थित थे। राज्यपाल ने सेना के सभी अधिकारियों व जवानों से मिलकर संवाद किया तथा इस जो डिवीजन के शौर्य व पराक्रम से अवगत होकर अभिभूत हुए। उन्होंने सभी को कारगिल विजय दिवस की शुभकामनाएं दी।
जर्मनी में हॉकी टूर्नामेंट, भारतीय टीम में झारखंड के तीन महिला हॉकी खिलाड़ी। हॉकी इंडिया ने जर्मनी में चार देशों के टूर्नामेंट के लिए 20 सदस्यीय भारतीय जूनियर महिला हॉकी टीम की घोषणा कर दी है। टीम में झारखंड के तीन खिलाड़ी दीपिका सोरेंग, महिमा टेटे और रोपनी कुमारी को शामिल किया गया है। 18 से 23 अगस्त तक जर्मनी के डिसेलडोर्फ में चार देशों के टूर्नामेंट में ये खिलाड़ी भाग लेंगी। भारत टूर्नामेंट में इंग्लैंड, स्पेन और मेजबान जर्मनी के खिलाफ खेलेगा। 29 नवंबर से 10 दिसंबर तक सेंटियागो, चिली में खेले जाने वाले महत्वपूर्ण महिला एफआईएच हॉकी जूनियर विश्व कप के लिए टीम की तैयारी का यह हिस्सा होगा। झारखंड के 413 आंदोलनकारी चिन्हित, देवघर, रांची और हजारीबाग में सबसे ज्यादा आंदोलनकारी, होम डिपार्टमेंट ने जारी किया आंकड़ा। अलग झारखंड राज्य को लेकर आंदोलन करने वाले लोगों को राज्य सरकार चिन्हित कर रही है। ऐसे आंदोलनकारियों को चिन्हित करने का काम गृह, कारा एवं आपदा प्रबंधन विभाग की ओर से की जा रही है। गृह, कारा एवं आपदा प्रबंधन विभाग की ओर से जारी आंकड़े के अनुसार अब तक झारखंड में 413 आंदोलनकारियों को चिन्हित किया गया है। इस सूची में देवघर, रांची और हजारीबाग ऐसे जिले हैं जहां अलग राज्य झारखंड के लिए लड़ाई लड़ने वाले लोग अधिक हैं। चिन्हित आंदोलनकारियों में बोकारो के 20, देवघर के 132, धनबाद के 12, गिरिडीह के 43, गोड्डा के 19, गुमला के 33, हजारीबाग के 23, कोडरमा के 13, लातेहार के 2, लोहरदगा के 29, रामगढ़ के 8, रांची के सैंतालीस, साहिबगंज के 10 और सरायकेला के 22 आंदोलनकारी शामिल हैं। स्कूलों में 29 से मनाई जाएगी नई शिक्षा नीति की वर्षगांठ। नई शिक्षा नीति 2020 की तीसरी वर्षगांठ रांची के स्कूलों में 29 व 30 जुलाई को मनाई जाएगी। सीबीएसई पटना रीजन ने झारखंड के सभी स्कूलों को निर्देश दिया है कि सीबीएसई के सिटी कोऑर्डिनेटर डॉक्टर राम सिंह ने बताया है कि सांस्कृतिक कार्यक्रमों व अन्य गतिविधियों के जरिए नई शिक्षा नीति के प्रति जागरूकता फैलाई जाएगी। स्कूलों को निर्देश दिया गया है कि कार्यक्रमों को वे ट्विटर, फेसबुक संग अन्य सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर भी शेयर करें। 11000 वोल्ट की तार की चपेट में आए शिक्षक, तड़प तड़प कर हुई मौत। शौच के वक्त गलती से पड़ा था पैर। पश्चिमी टुंडी के मनियाडीह थाना क्षेत्र के बरियारपुर गांव निवासी पारा शिक्षक दिनेश कुमार मरांडी की मौत बिजली प्रवाहित तार की चपेट में आने से हो गई। वह अहल सुबह शौच के लिए खेत की ओर गए थे, तभी जमीन पर पड़े 11000 वोल्ट के बिजली तार से सट गए और करंट लगने से तड़प तड़प कर उनकी जान चली गई। बताया जाता है कि बीती रात चोरों ने गोइदाहा बरियारपुर गांव के चार पोल बिजली तार काट कर ले गए। इसके नीचे लोधरिया बस्ती कोल्ही के 11000 वोल्ट का मेन लाइन गुजरता है। बिजली प्रवाहित तार का टुकड़ा जमीन पर जो टूट कर गिरा था, जिसे शौच के लिए निकले शिक्षक दिनेश भांप नहीं पाई और इसकी चपेट में आ गए। इस घटना से ग्रामीणों में जो है मनियाडीह थाने की पुलिस व बिजली विभाग के प्रति काफी आक्रोश दिख रहा है।
All India fair price dealer federation में रखी गई झारखंड के डीलरों की बात। नई दिल्ली के ताल कटोरा स्टेडियम में बुधवार को all India fair price dealer federation के राष्ट्रीय कन्वेंशन का आयोजन हुआ। इसमें कांग्रेस नेता सह डीलर एसोसिएशन के प्रदेश सचिव फूलकांत झा ने झारखंड के डीलरों की समस्याओं को रखा और उनकी जो है कई मांगों को दोहराया। बताया गया कि विभिन्न मांगों को लेकर झारखंड के पीडीएस डीलर एक अगस्त से हड़ताल करने वाले हैं। इस फेडरेशन में केंद्रीय उपभोक्ता मामले के मंत्री पीयूष गोयल मौजूद थे, जिनके समक्ष उन्होंने झारखंड के पीडीएस डीलरों की समस्याओं को रखा। उन्होंने मंत्री के समक्ष one nation one ration card के तहत डीलरों के लिए सरकार से मासिक भत्ते की मांग की। इसके अलावा पीडीएस डीलरों को स्वास्थ्य बीमा का लाभ देने की मांग रखी। उन्होंने कहा है कि जहां प्रत्येक राशन कार्डधारी को आयुष्मान कार्ड प्राप्त है, वहीं राशन डीलर इससे वंचित हैं। फूलकांत झा ने कहा है कि सभी राज्यों में पीएम जी के वाई का भुगतान हो चुका है, लेकिन झारखंड के पीडीएस डीलरों को अब तक इसका भुगतान नहीं हुआ है। उन्होंने झारखंड के पीडीएस डीलरों को अविलंब इसका भुगतान करने की मांग की है।